एक दिन गोपियों ने मटका को उपर लटका दिया ताकि उसका नजर ना पड़े छोटे छोटे बच्चे हैं इतना उपर तो पहुंच नहीं पाएंगे तो माखन के मटके को लटकाया और साथ में गंटी को भी लटकाया ताकि जैसे चोरी होगा तो गंटी बजेगी आवाज आएगा चोर पकड़ने का ये पहले के समय का एक बिधान था आजकल तो चोर को पकड़ना हो तो CCTV लगाओ क्यामरा के माध्यम से हमको पता चलता है लेकिन उस जमाने में क्यामरा भी नहीं था तो गोपियों ने युक्ती सोचा गंटी लटकाया और जैसे भगवान अपने सखा के साथ में दीरे दीरे भीतर गए गोपियां वहाँ से तैयारी करके कहीं छुप गई और जैसे भगवान ने देखा कि जहां पर मटका रखा जाता था वहाँ तो है ही नहीं पूरे सखा भूखे है अब जैसे चारो और ढूड़ा भगवान को लटकता हुआ दिखाई दिया जैसे भगवान का नजर पड़ा भगवान बोले देखो इधर है सखाओं को बुलाएं अब कैसे उपर जाएं कैसे मटका को उतारें तो एक सखा के उपर एक फिर उसके उपर दूसरे तिसरे करके भगवान सबसे उपर चड़ गए और जैसे भगवान उपर पहुँचे तो भगवान ने देखा मटकी के साथ में घंटी भी है अब भगवान गंटी से बात कर रहे घंटी बजना मत हम सब लोग मांखन खाने आये हैं सब हमारे सका भूके हैं लिए असलिए बजना मत गंटी बोली ठीक है जैसे भगवान ने मांखन निकाला सखाओं को खिलाया सखा त्रिप्त हो गए उसके बाद ने भगवान ने माखन निकाल करके बंदरों को खिलाया जैसे बंदरों को भी माखन खिला दिया अब भगवान का नम्मर आया जैसे भगवान ने माखन निकाला अपने मूँ में ले गए पास में ले खाने ही वाले ते गंटी बज गई जैसे गंटी बजी गोपियां दोड़ के आई गोपियों को देख करके होस उड़ गया सखाय सब भागने लगे भगवान नीचे गिर गए इतने में गोपि ने हाथ पकड़ लिया का नहीं आज तुम्हें हमने पकड़ लिया कबसे हम लोग इस सबूत ढूने में लगे थे लेकिन आज ये अच्छा हुआ कि आज पकड़े गया जूट नहीं चलेगा आज तक तो हमेशा बहाना मारके भागे थे आज क्या करोगे भगवान बोले इतना अच्छा भी नहीं है तुम्हारे घर के माखन जिसको खाने के गाये हैं खूब माखा नहीं रोज खाने को मिलता है तुम्हारे घर में तो मटकी से भी बदभू आ रहा है नजाने कब का पुराना होगा गोपी कहते चाहे कैसा भी हो चोरी तो किया है न भगवान बोले सच में चोरी नहीं किया तो गोपी कहती तो हाथ में कैसे लगा है भगवान बले वो तो ऐसा है कि मा ने जो कंगन पहनाया मड़ी का ये करम हो रहा था जल रहा था इतना तेज गर्मी है जल रहा था इसलिए मैं सीतल कर रहा था ठंडा कर रहा था गोपी ने हाथ पकड़ी खीज करके ले जा रहे आज तो यसुदा के सामने ले जा करके सिकायत करूंगे आज नहीं बचोगे अब गोपी क्रोध में भगवान को खीज करके जा रहे हैं भगवान सोचरे अब कैसे भागें कैसे भागें जैसे जाते जाते रस्ते में भगवान ने सोचा कि यह खुछ तो करना पड़ेगा नहीं तो आज मा को पता चलेगा रस्ते में भगवान चल रहे हैं गोपी यहां तक गुंगट है ब्रिंदावन में माताएं गुंगट डालते हैं बहुत लंबा आज भी गुंगट लगाती हैं तो जैसे भगवान ने देखा गोपी का तो गुंगट डला है और उसको दिखाई नहीं दे रहा है और इतने में उसी गोपी के पती उदर से आ रहा था भगवान ने इसारा से भुलाया इदर आ जाओ वो आ गया और भगवान ने गोपी से कहा देखो हाथ में दर्द हो रहा है ये हाथ को छोड़ो और इसमें पकड़ो गोपी को लगा छोटा सा बाला के सच में दुखरा होगा अब जैसे गोपी ने एक हाथ छोड़ करके दुसरा हाथ पकड़ने वाली थी इतने में भगवान ने उसी के पती का हाथ पकड़ाया और पीछे से भाग गए अब सौटकट जल्दी से भगवान अपने घर गए हाथ मों दो के अपने कक्षमें अच्छे से बैटें संसकारी बने अब जैसे गोपी अपने पती को लेकर के जा रही है पती गया चुपचाप से गया कभी कभी तो हम भी ये सोसे पती के ऐसा था बोलना था नो उसको बोलाई नहीं हो चुपचाप जा रहा है अब गोपी चिल्लाती हुई जा रहे आज तो सिकायत करोंगी अब जैसे नंद भवन में आगन में जाके खड़ी हो गई जोड़ जोड़ से आवा तो अरे ये सुदा बाहर आ जाओ ये सुदा जी जैसे बाहर गई गोपी बोलने लगे आपने कहा था ना मेरा बेटा चोरी नहीं करता ये देख लो आज हम पकड़ करके लाए सबूत के साथ में हाथ में देख लो माखन लगा है मुँ में माखन लगा है वे सुदा जी सुनती गई मुश्कुरा रही है गोपी ने खूब बोला पांच मिनिट पर बोलती रही अब जैसे गोपी चुप हो गई नंदरानी ये सुदा जी कहती गोपी एक काम करो एक वार अपने गुंगट उठा करके देख लो जैसे गोपी ने अपने गुंगट को उठाया देखा तो खुद का पती खड़ा था अब तो गोपी को बड़ी सरम लगी गुंगट डाल के जल्दी से वहां से भाग जाती ऐसी प्यारी लीला भगवान ने किया और इतने में भीतर से भगवान आते हैं कि मां कौन आया है कौन बुला रहा है भगवान चोरी करते हैं और इस चोरी से गोपियां भी प्रसन्न हो जाती है अगर एक दिन भी चोरी करने नहीं जाएं तो गोपियों को बड़ा दुख होता था आज भगवान भोग लगाने नहीं आया